आज बनाएंगे हम लोग चावल। बिल्कुल किस तरीके से बनाना है, आधा कप मैं ले रही हूँ चावल। आधे कप चावल को हम लोग अच्छे से पानी से धो लेंगे। ये जो कुकिंग की मैं स्पेशल क्लासेस बता रही हूँ ये उन बच्चों के लिए हैं जिनको बिल्कुल kitchen में काम करना नहीं आता है। तो दो तीन बार अच्छे से पानी से धो लिया ताकि उसके अंदर कोई भी इम्प्योरिटीज़ हैं, मिट्टी विट्टी है या कुछ है, वो सब निकल जाए। अब खूब सारा पानी भर दो। आधा कटोरी चावल था ना हमारा, पाँच कटोरी पानी भर दो, ऊपर तक आने दो, कोई दिक्कत नहीं है। कुकर में नहीं रख रहे हम, एक ओपन भगोने में रख रहे हैं। साथ में डाल दिया नमक। नमक भी ज़्यादा हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है क्योंकि एक्स्ट्रा पानी के साथ में निकल जाएगा। हाई फ्लेम पे ऐसे जब उबाला आएगा ना तो ये उफन के बाहर आने लगेगा ऑलमोस्ट, तो इसको लो फ्लेम कर दो। बस इतनी देर आपको मॉनिटर करना है, उसके ज़्यादा मॉनिटर नहीं करना। अब इसको लो फ्लेम पे पकने दो। इसको कम से कम लगेंगे दस मिनट बनने के लिए। आपको मॉनिटर नहीं करना। अपना वो कहते हैं ना, एलेक्सा को बोल दो दस मिनट बाद रिमाइंड करा देगी। तो दस मिनट बाद जाके एक बार चेक कर लो। चावल की क्वालिटी पे भी डिपेंड करता है। मैं एक नॉर्मल ये बासमती मिनी मोगरा होता है ना, आधा वाला चावल, वो है। तो इसको क्रश करके देख लो नेल्स के बीच में, अगर आराम से टूट रहा है ना, लेकिन थोड़ा सा सॉलिड लग रहा है, बस इस स्टेज पे बंद कर दो क्योंकि अभी इसकी हीट में ये और पकेगा। अब देखो ये कितना एक्स्ट्रा पानी है ना, बस इसको जाली का कोई भी स्ट्रेनर लो और उसमें से एक्स्ट्रा पानी निकाल दो। बी वेरी केयरफुल, गर्म पानी है। तो बस इसको निकाल के देखो आपके खिले खिले चावल आ गए। उसी बोल को नीचे रख दो, एक्स्ट्रा पानी अभी भी उसमें से निकलेगा तो उसको झड़ जाने दो। बस जाली का ढक्कन रख दिया और एकदम देख रहे हो कैसे खिला खिला सा चावल। चाहो तो ऊपर से देसी घी का एक चम्मच भर के डाल दो या थोड़ा सा देसी घी में जीरे का तड़का दे के ना ऊपर से डाल दो, तो क्या मस्त तुम्हारे चावल बन जाएंगे। ऐसे स्पेशल एपिसोड्स फास्ट cooking के मैं आपके साथ शेयर करती रहूँगी।